स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल Dhakad Online Study में। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम राजस्थान की प्रमुख हस्तकलाओं के बारे में जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं वो क्लियर करेंगे। साथ के साथ में लास्ट के अंदर दोस्तों बीस एम सी क्यू यहाँ पर हम सॉल्व करेंगे जो आपके सभी परीक्षाओं के लिए दोस्तों अति महत्वपूर्ण है। वही जो है क्वेश्चन हमेशा से ही रिपीट होते आए हैं, उन क्वेश्चन को ही इस वीडियो के अंदर हम सॉल्व करेंगे। तो हस्तकला के जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट हैं सबसे पहले वही देख लेते हैं हम। तो आप यहाँ पर जो है डायग्राम देख सकते हैं, इस प्रकार के जो वस्तुएं होती है वो हस्तकला के अंदर आती हैं। तो राजस्थान में जो हस्तकला है तो सबसे पहले जो टॉपिक है वो है कि सोना, चांदी और ज्वेलरी से संबंधित जो हस्तकलाएं हैं उनको सबसे पहले देख लेते हैं। तो स्वर्ण और चांदी के आभूषणों से संबंधित जो भी हस्तकलाएं हैं वो जयपुर के अंदर प्रसिद्ध हैं। थेवा कला की बात करें तो प्रतापगढ़ के अंदर हैं, जिसके अंदर दोस्तों कांच पर जो है हरे रंग की जो है स्वर्णिम नक्काशी यानी कि सोने की जो है नक्काशी की जाती है। कुंदन कला की बात करें तो ये जयपुर की प्रसिद्ध है, जिसमें स्वर्ण आभूषणों पर जो है रत्न जड़ाई का कार्य किया जाता है। कोप्तागिरी की बात करें तो जयपुर और अलवर की प्रसिद्ध है, इसमें फौलाद की वस्तु पर जो है सोने के तार की जड़ाई की जाती है। उसके बाद तहरीशा जो है वो अलवर और उदयपुर की जो है प्रसिद्ध है। डिजाइन को गहरा करके उसमें तार की जो जड़ाई है वो तहरीशा कहलाती है। दूसरा जो टॉपिक है वो है कि संगमरमर पर जो हस्तकला है उसके बारे में। तो संगमरमर के अंदर दोस्तों मार्बल की मूर्तियां जो है वो जयपुर के थाना गाजी और जयपुर और अलवर के जो है थाना गाजी की प्रसिद्ध हैं। रमकड़ा उद्योग जो है वो अपने गलियाकोट डूंगरपुर का प्रसिद्ध है, जिसके अंदर सोप स्टोन को तराश कर जो है वस्तुएं बनाई जाती हैं। उसके बाद लाख की जो हस्तकला है उसके अंदर लाख की चूड़ियाँ और लाख के आभूषण जो है प्रसिद्ध हैं। लाख की जो चूड़ियाँ हैं उसकी अगर हम बात करें तो जयपुर और जोधपुर की जो है प्रसिद्ध हैं। और लाख के आभूषण की बात करें तो उदयपुर के जो है प्रसिद्ध हैं। हाथी दांत पर हस्तकला की अगर बात करी जाए तो हाथी दांत की जो वस्तुएं हैं वो अपने जयपुर, भरतपुर, उदयपुर और पाली के अंदर जो है सबसे अधिक बनती हैं। और हाथी दांत एवं चंदन की जो खुदाई है या चंदन की जो घिसाई पेंटिंग्स है वो अपने जयपुर से संबंधित हैं। बंदेज और रंगाई छपाई के जो कार्य हैं उसके अंदर चुनरी की बात करें तो जोधपुर की प्रसिद्ध हैं, जिसके अंदर कपड़ों पर छोटी छोटी जो है बिंदियाँ लगाई जाती हैं। धनक की बात करें तो जयपुर जोधपुर की प्रसिद्ध हैं, इस पर कपड़े पर जो है बड़ी बड़ी जो है बिंदियाँ लगाई जाती हैं। लहरिया जयपुर का प्रसिद्ध है और इसके अंदर कपड़े पर एक तरफ से दूसरी तरफ तक जो है धारियाँ बनाई जाती हैं।
उसके बाद दोस्तों मोठड़े जो है वो अपने जोधपुर के बहुत ही फेमस हैं, जिसमें कपड़े पर एक दूसरे को काटती हुई धारियाँ बनाई जाती हैं। उसके बाद बेल बुट्टेदार जो छपाई हैं वो अपने सांगानेर जयपुर से संबंधित है। फल पत्तियाँ पशु पक्षियों की जो प्रिंट है वो बगरू प्रिंट जो जयपुर के अंदर आती है, तो आपको ध्यान रखना है। उसके बाद लाडनू जो प्रिंट है वो अपने लाडनू नागौर से संबंधित है। गोल्डन प्रिंट की बात करें तो कुचामन नागौर से संबंधित है। और पोमचा जो है वो जयपुर का प्रसिद्ध है, जिसे हम पीले रंग की ओढ़नी भी कहते हैं, पोमचा। उसके बाद जाजम प्रिंट जो अकोला चित्तौड़गढ़ की प्रसिद्ध है। और दाबू प्रिंट ये भी अकोला चित्तौड़गढ़ से संबंधित है। जाजम प्रिंट जो है वो अपने चित्तौड़गढ़ से और दाबू प्रिंट अकोला चित्तौड़गढ़ से संबंधित है। उसके बाद ओढ़नियों के प्रकार की अगर बात करें तो चार प्रकार की जो है ओढ़नियाँ प्रसिद्ध हैं। उसके अंदर पहली जो है ताराबाद की ओढ़नी, फिर है केरीबाद की ओढ़नी, तीसरा है लहरबाद की ओढ़नी और चौथा है जवारबाद की ओढ़नी। और ये चारों जो ओढ़नियाँ हैं वो आदिवासी महिलाएं जो है ओढ़ती हैं, ये आपको ध्यान रखना है। पगड़ियों के प्रकार की अगर देखें तो उदयशाही, भीमशाही, अमरशाही, चूड़ावत शाही और जसवंत शाही, राठौड़ी और मेवाड़ी जो है प्रमुख पगड़ियों के प्रकार हैं। अजरक प्रिंट का संबंध बालोतरा बाड़मेर से है। इसमें लाल एवं नीले रंग की जो है ओढ़नी रंगी जाती है। मलीर प्रिंट का जो संबंध है वो भी बालोतरा बाड़मेर से है। इसमें काला एवं कत्थई रंग जो है लालिमा लिए हुए होते हैं। उसके बाद कशीदादारी के अंदर सबसे पहला है गोठे का कार्य। तो गोठा जो है वो जयपुर और खंडेला सीकर का प्रसिद्ध है। गोटे के प्रकार के अंदर बात करें हम, लप्पा लप्पी, किरण, गोखरू, बाकली, बीजिया और नक्शी, मुकेश जो है गोटे के प्रकार हैं। उसके बाद जरदोजी का जो कार्य है वो अपने जयपुर का प्रसिद्ध है। इसमें कपड़े पर जो है स्वर्णिम धागे से कढ़ाई की जाती है। अगला है पोट्री और चीनी मिट्टी के बर्तन। तो पोट्री के अंदर सबसे पहले आती है blue pottery. Blue pottery Jaipur की प्रसिद्ध है और ईरान के ईरान से इसका आगमन हुआ था और सवाई राम सिंह प्रथम के काल में जो है ईरान से ब्लू पोट्री को यहाँ जयपुर लाया गया था। और इसके प्रमुख कलाकार जो है वो कृपाल सिंह शेखावत है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ब्लू पोट्री के जो कलाकार हैं वो कृपाल सिंह शेखावत हैं। ब्लैक पोट्री की अगर बात करें तो वो कोटा से संबंधित है। सुनहरी पोट्री बीकानेर से संबंधित है और कागजी पोट्री जो है वो अलवर से संबंधित है। आगे जो है कपड़े की बुनाई। तो कपड़े की बुनाई के अंदर दोस्तों सबसे पहले ऊनी कंबल की बात करें तो जयपुर, जोधपुर, अजमेर का प्रसिद्ध है। ईरानी एवं भारतीय पद्धति के कालीन जो है वो जयपुर, बाड़मेर और बीकानेर के प्रसिद्ध हैं। वीणा व फारसी गलीचे बीकानेर के प्रसिद्ध हैं। उसके बाद नमदे टोंक बीकानेर के पसंद है और लोई जो है नापासर बीकानेर की प्रसिद्ध है। कोटा डोरिया की बात करें तो कैथून कोटा की है। मसूरिया जो है वो भी कैथून कोटा या मांगरोल बारह से संबंधित हैं। उसके बाद खेसले जो हैं वो लेटा गांव जालोर और मेड़ता नागौर के प्रसिद्ध हैं। दरियों की बात करें तो जयपुर, अजमेर, लवाणा, दौसा, सालावास जोधपुर और टाकला नागौर प्रसिद्ध हैं। चित्र हस्तकला की बात करें तो पिछवाया जो है वो नाथ द्वारा राजसमंद से संबंधित है। मथेरणा कला बीकानेर से संबंधित है। पुरानी कथाओं पर आधारित देवताओं के भित्ति चित्र जो है वो मथेरणा कला के अंदर आते हैं। उस्ता कला की बात करें तो बीकानेर से संबंधित है, जिसके अंदर ऊँट की खाल पर जो है स्वर्णिम नक्काशी की जाती है और इसके कलाकार हिस्सामुद्दीन थे। अगला है टेराकोटा जो है मिट्टी के बर्तन एवं खिलौने बनाना। मोलेला राजसमंद इसके लिए प्रसिद्ध हैं और बनरावता नागौर, महरौली भरतपुर और बसवा दौसा जो है वो भी मिट्टी के खिलौने के लिए प्रसिद्ध है। कागजी टेरिकोटा की बात करें तो अलवर और सुनहरी टेरिकोटा बीकानेर का जो है प्रसिद्ध है। पीतल पर हस्तकला की बात की जाए तो पीतल की खुदाई, घिसाई और पेंटिंग्स जो है जयपुर, अलवर की प्रसिद्ध हैं। बादला की बात करें तो जोधपुर के प्रसिद्ध हैं, जिसके अंदर जस्ते से निर्मित पानी को ठंडा रखने के जो बर्तन होते हैं वो बादला कहलाते हैं। चमड़े की हस्तकला के अंदर नागरी एवं मोजड़िया जो है वो जयपुर, जोधपुर की प्रसिद्ध है। बिनोटा जो है दूल्हा दुल्हन की जूतियों को कहा जाता है। कशीदा वाली जूतियाँ जो है भीनमाल जालोर की जो है प्रसिद्ध हैं। उसके बाद लकड़ी की हस्तकला के अंदर काष्ठ कला जो है अपने बस्सी, चित्तौड़गढ़ और डूंगरपुर की जो है प्रसिद्ध हैं। बाजोट जो है उसको चौकी कहते हैं, बैठने के लिए काम आता है। कठपुतलियाँ जो है वो उदयपुर की प्रसिद्ध है। लकड़ी के खिलौने की बात करें तो मेड़ता नागौर के ये प्रसिद्ध हैं। और लकड़ी की गणगौर जो है बाजोर और कावड़ जो है वो लकड़ी से बनाई जाती हैं। उसके बाद कागज़ की जो हस्तकला है उसके अंदर हाथ से बनाने वाले कागज़ की जो कला है वो है सांगानेर और सवाई माधोपुर की प्रसिद्ध है। पेपर मेसी यानी कि कागज़ को कूट के फिर मिट्टी बना के जो कागज़ बनाया जाता है वो जयपुर का प्रसिद्ध है। कागज़ की लुगदी, कुट्टी, मुल्तानी मिट्टी एवं गोंद के पेस्ट से वस्तुएं बनाई जाती हैं। उसके बाद तलवार की अगर बात की जाए तो सिरोही की तलवारें जो है प्रसिद्ध हैं। अलवर, उदयपुर भी यहाँ पर प्रसिद्ध हैं। तीर कमान की बात करें तो चंदू जी का गड्ढा बांसवाड़ा और बोडीगामा डूंगरपुर जो है वो बहुत ही प्रसिद्ध हैं। उसके बाद अन्य हस्तकलाओं के अंदर तलवार निर्माण के लिए आपको बता दिया सिरोही प्रसिद्ध है। खेल के सामान के लिए हनुमानगढ़ प्रसिद्ध है। कृषि यंत्र के लिए गजसीपुर सागरिया प्रसिद्ध है। आधुनिक कृषि यंत्र के लिए कोटा प्रसिद्ध है। गरासियों की फाग के लिए सोजत पाली प्रसिद्ध है। मेहंदी के लिए सोजत पाली प्रसिद्ध है। छाते फालना पाली के प्रसिद्ध हैं। डूंगरशाही ओढ़नी के लिए जोधपुर प्रसिद्ध है। उसके बाद नांदने या कलात्मक घाघरे के लिए भीलवाड़ा प्रसिद्ध है। पांव रजाई के लिए जयपुर प्रसिद्ध है। संगमरमर की मूर्तियाँ के लिए जयपुर व किशोरी गांव अलवर प्रसिद्ध है। पशु पक्षियों का जो सेट के लिए जयपुर प्रसिद्ध है। कठपुतली निर्माण के लिए उदयपुर प्रसिद्ध है। ऊनी बरड़ी पट्टू के लिए जैसलमेर प्रसिद्ध है। ऊनी लोई के लिए नापासर बीकानेर प्रसिद्ध है। सुराई मटकी के लिए रामसर बीकानेर प्रसिद्ध है। बादला के लिए दोस्तों जोधपुर प्रसिद्ध है। उसके बाद लाख के सामान के लिए जोधपुर, उदयपुर, जयपुर प्रसिद्ध हैं। काली, लाल व हरी चूड़ियों के लिए जोधपुर प्रसिद्ध है। हाथी दांत की चूड़ियों के लिए जयपुर प्रसिद्ध है। चांदी के कार्य के लिए बीकानेर प्रसिद्ध है। सूक्ष्म चित्रण के लिए जयपुर, किशनगढ़ प्रसिद्ध है। धातु के कार्य के लिए नागौर प्रसिद्ध है। पीतल पर मुरादाबादी शैली के कार्य करने के लिए जयपुर प्रसिद्ध है। कांसे के बर्तन के लिए भीलवाड़ा प्रसिद्ध है। गोल्डन पेंटिंग्स के लिए नागौर प्रसिद्ध है। लकड़ी के झूलों के लिए जोधपुर प्रसिद्ध है। लकड़ी के फर्नीचर पर चित्रकारी के लिए जोधपुर प्रसिद्ध है। मर्ण मूर्तियों के लिए मोलेला राजसमंद प्रसिद्ध है। बकरी के बालों की जट पट्टियों के लिए जसोल गांव बाड़मेर जो है प्रसिद्ध है। उसके बाद दोस्तों राजस्थान हस्तकला से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में ज़्यादातर पूछे जा रहे हैं उनको हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य में टेरीकोट खादी के लिए कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? तो मांगरोल जो है वो स्थान प्रसिद्ध है और मांगरोल आता है बारह के अंदर, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद दूसरा प्रश्न है, राजस्थान राज्य में पिछवाइया कहाँ की प्रसिद्ध है? तो पिछवाइया की बात करें तो नाथद्वारा की प्रसिद्ध है और नाथद्वारा राजसमंद के अंदर आता है। दोस्तों अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को जरूर लाइक कर दे और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देवे। तीसरा क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य में कांच पर सोने का सूक्ष्म चित्रांकन है। तो कांच पर सोने का सूक्ष्म चित्रांकन जो है थेवा कला कहलाता है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चौथा प्रश्न है, राजस्थान राज्य में दरियों के निर्माण के लिए प्रसिद्ध स्थान कौन सा है? तो दरियों के निर्माण के लिए दोस्तों टाकला सालावास जो है वो प्रसिद्ध है, तो ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य में ब्लू पोट्री का प्रसिद्ध केंद्र है। तो ब्लू पोट्री जो है वो जयपुर का जो है प्रसिद्ध है, तो ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन की बात करें, राजस्थान राज्य में पीतल के बर्तनों पर मुरादाबादी काम राज्य में कहाँ किया जाता है? तो जयपुर जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। पीतल के बर्तन पर जो है मुरादाबादी काम जो है वो जयपुर में किया जाता है और उसके अलावा कोफ्तागिरी का काम भी इसी के अंदर आता है। सातवां प्रश्न है, राजस्थान राज्य में किस राज्य घराने ने मीनाकारी को प्रोत्साहित किया था? तो जयपुर राजघराने ने जो है मीनाकारी को प्रोत्साहित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट नंबर, राजस्थान राज्य में में से मसूरिया के लिए प्रसिद्ध स्थान है। तो मसूरिया जो है उसके लिए मांगरोल प्रसिद्ध है जो बारह का प्रमुख स्थान है।
Next question nine number, Rajasthan राज्य में पीतल पर मीनाकारी की कला का संबंध है। तो पीतल पर मीनाकारी का संबंध जयपुर और अलवर दोनों स्थानों से है। दसवां क्वेश्चन की बात करें तो राजस्थान में किस रजवाड़े ने ब्लू पोट्री को प्रश्रय दिया था? तो ब्लू पोट्री जो है जयपुर की प्रसिद्ध है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, मसूरिया साड़ी को किस जिले से संबंधित किया जाता है? तो आपको पता होगा मसूरिया जो साड़ी है वो अपने कोटा जिले से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य में बीकानेर के लहरिए व मांडे प्रसिद्ध हैं। तो सांगानेर का क्या प्रसिद्ध है? तो सांगानेर का जो है सांगानेरी प्रिंट जो है प्रसिद्ध है। Thirty number question, blue pottery हस्तकला में किस व्यक्ति को पद्मश्री से सम्मानित किया है? तो ब्लू पोट्री के अंदर कृपाल सिंह शेखावत को जो है वो पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य में प्रसिद्ध मीनाकारी यानी थेवा कला का संबंध है। तो थेवा कला का संबंध जो है वो प्रतापगढ़ जिले से है। उसके बाद फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य में राज सिक्कों की सहायता से वुड सीजनिंग प्लांट कहाँ पर स्थापित किया जा रहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बोरनाड़ा जोधपुर के अंदर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, राजस्थान राज्य में कावड़ कला का संबंध किससे है? तो कावड़ कला का संबंध जो है काष्ठ चित्रण से है। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य में शिल्प ग्राम स्थित हैं। तो शिल्प ग्राम एक उदयपुर में और एक जोधपुर में जो है स्थित है, दो जगहों पर स्थित है। क्वेश्चन नंबर एटीन की बात करें, राजस्थान राज्य में काष्ठ कला की दृष्टि से देश प्रसिद्ध स्थान है। तो काष्ठ कला के अंदर दोस्तों बस्सी जो है वो चित्तौड़गढ़ के अंदर आता है और ये स्थान जो है काष्ठ कला या लकड़ी के कावड़ बनाने के लिए प्रसिद्ध है। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन, राजस्थान राज्य में लाख की चूड़ियों का निर्माण कहाँ होता है? तो लाख की चूड़ियों का स्थान निर्माण जो है जयपुर, हिडोन और करौली यानी उपरोक्त सभी जगहों पर जो है लाख की चूड़ियों का निर्माण होता है। बीसवां और अंतिम प्रश्न है, राजस्थान राज्य में तूतड़िया हस्तशिल्प के लिए प्रसिद्ध जिला है। तो तूड़िया के लिए जो है वो धौलपुर जिला जो है बहुत ही फेमस है। उसके बाद इक्कीस नंबर जो क्वेश्चन है उसका आंसर आपको जो है कमेंट बॉक्स में देना है। राजस्थान राज्य में सोना, चांदी और तांबे पर मीना का कार्य कहाँ किया जाता है? तो इसका जो आंसर है आप अपने जो वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर देवे। उसके बाद दोस्तों अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दे और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दे ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन जो है आपको जल्दी से जल्दी मिल सके। और अधिक वीडियो देखने के लिए दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको PLAYLIST का लिंक दे रखा है, आप वहां पर जाके राजस्थान कला संस्कृति के और अधिक वीडियो देख सकते हैं, या फिर आप हमारे चैनल के पेज वाले सेशन में जाके वहां पर PLAYLIST के अंदर दोस्तों राजस्थान कला संस्कृति का जो PLAYLIST बना रखी है, उसके अंदर राजस्थान कला संस्कृति के और वीडियो देख सकते हैं, जिनके अंदर दोस्तों केवल इम्पोर्टेंट फैक्ट के अलावा कुछ भी नहीं है। और इम्पोर्टेंट फैक्ट और साथ में दोस्तों आपको एम सी क्यू क्वेश्चन जो करवाए जाएंगे वो एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये जो क्वेश्चन है बार बार रिपीटेड होने वाले प्रश्न हैं जो हम एम सी क्यू के अंदर करवाते हैं। उसके बाद जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं आपको वही फैक्ट बताए जाते हैं वीडियो में, जो एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फालतू का आपको एक भी फैक्ट यहाँ पर नहीं बताया जाएगा। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो हमने आपके लिए कवर किए हैं, तो आप वीडियो को डिस्क्रिप्शन में PLAYLIST का लिंक दे रखा है, वहाँ पर जाके दूसरे जो टॉपिक के वीडियो है वो ज़रूर देखिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।